नमस्कार दोस्त, तो भाई आप लोग Pinterest के बारे में जरूर जानते होंगे और काफी सारे लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने Pinterest को यूज भी किया होगा, लेकिन अभी भी काफी सारे ऐसे यूजर्स हैं, ऐसे पीपल हैं जो Pinterest के बारे में बिल्कुल ही नहीं जानते। काफी सारे लोग क्वेश्चन किया करते हैं कि भाई Pinterest होता क्या है, Pinterest को हम लोग कैसे यूज करेंगे और इससे हम लोगों को क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा। सो दोस्त, अगर आपके भी माइंड में Pinterest से रिलेटेड किसी भी तरह का डाउट है तो आज इस वीडियो को कंप्लीट देखना, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको Pinterest यूज करने का कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा और साथ ही ये भी बताऊंगा कि Pinterest होता क्या है, Pinterest से क्या-क्या आपको लाभ मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्त, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल चुका होगा कि Pinterest का मतलब क्या होता है। Pinterest means pin my interest. ये भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, like as WhatsApp, Facebook, Instagram. जैसे कि व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उसी तरह से Pinterest भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही है। लेकिन यहाँ पर आपको यानी कि Pinterest पर आपको काफी सारी इमेजेज और वीडियो देखने को मिल जाएंगी, जिससे आप अपने काम के लिए आइडिया ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक घर बनवा रहे हो और आपको अपने घर के लिए इंटीरियर डिजाइन चाहिए, लुक चाहिए, मतलब कि आपको पता करना है कि मैं अपने घर के अंदर किस टाइप का डिजाइन दूं, तो आप Pinterest की सहायता ले सकते हैं। Pinterest पर आपको इंटीरियर हाउस का जो इंटीरियर डिजाइन होता है वो आपको काफी सारा देखने को मिल जाएगा। वहां से आप देख करके आइडिया ले सकते हैं कि मुझे किस टाइप का डिजाइन चाहिए। और भी कोई काम करने के लिए आप यहाँ पर Pinterest का हेल्प ले सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल फोन से ही Pinterest का यूज कैसे कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की ओर।
तो भाई वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग yono SBI application use करना नहीं जानते, वहीं पर अगर आप लोग Flipkart gift card के रिगार्डिंग जानकारी लेना चाहते हैं तो दोनों ही वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट जरूर कर लेना। अब बात करते हैं मेन मुद्दे की। दोस्त, अगर आप लोग भी Pinterest यूज करना चाहते हैं, Pinterest के बारे में कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप कीजिए Pinterest, तो आपके सामने ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे ही ये इंस्टॉल होगा उसके बाद मैं आगे की प्रोसेस क्लियर कर दूंगा। लेकिन दोस्त मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने लैपटॉप में Pinterest यूज करना चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट भी आती है, आप Pinterest की वेबसाइट पर जाकर के इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्त जैसा कि देखिए ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले इसे डाउनलोड होने देते हैं, उसके बाद आगे की प्रोसेस क्लियर कर देता हूँ। तो देखिए दोस्त, Pinterest एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का यूजर इंटरफेस दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको साइन इन करना है। देखिए आप अपने जीमेल अकाउंट को डाल करके भी साइन इन कर सकते हैं, या फिर आप अपने फेसबुक अकाउंट से भी साइन इन कर सकते हैं, या फिर आप अपने गूगल अकाउंट से भी साइन इन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बोला जाएगा। आप यहाँ पर पासवर्ड डाल करके और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, तो मैं अपना नाम यहाँ पर डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपका एज पूछा जाएगा, आप कितने वर्ष के हो। तो मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप अपना ओरिजिनल ही डेट डालना, डेट ऑफ बर्थ डालना, आप कुछ भी डाल सकते हो, चलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ 29, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा, आप मेल हो या फीमेल, तो आप यहाँ पर चूज कर लीजिए। चूज करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर welcome to Pinterest. अब यहाँ पर आपको पिक फाइव और मोर टू गेट स्टार्टेड, मतलब कि आपको अपना पांच जो कैटेगरी है वो चूज करना है जो आपके हिसाब से हो, मतलब कि आपको जो अच्छा लगता हो, जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हो, आप यहाँ पर चूज कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ नेचर फोटोग्राफी। उसके बाद आपको मिनिमम पाँच करना ही होगा, उसके बाद और आगे जो आप कर सकते हैं, लेकिन पाँच आपको करना ही है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको चूज कर लेता हूँ। उसके बाद ये आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद और भी जैसे कि ये, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट का बटन हाईलाइट हो चुका है और अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद देखिए ऑल डन हो चुका है और आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब आपने जो भी चूज किया होगा ना, उसी के अकॉर्डिंग आपके सामने कुछ इस तरह का इमेजेस दिखाया जाएगा। उसी के बेस पर, आपके इंटरेस्ट के बेस पर आपके सामने इमेज दिखाए जाएंगे कुछ इस तरीके से, वो भी एच डी क्वालिटी में। जी हाँ, एच डी क्वालिटी में आपको यहाँ पर सारे के सारे इमेज देखने को मिल जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर नीचे में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, होम, सर्च, नोटिफिकेशन और सेव्ड का। तो अभी आप जहाँ पर देख रहे हो, यानी कि जिस पेज को आप देख रहे हो, ये आपका होम पेज है। और यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपने जो कैटेगरी चूज किया था उसी के अकॉर्डिंग आपके इंटरेस्ट के हिसाब से यहाँ पर आपको इमेज दिखाई जाएगी। अब आपको कोई भी इमेज अगर मान लीजिए डाउनलोड करना है तो आप उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, आप सेव पर क्लिक कर दीजिए। सेव पर क्लिक करने के बाद देखिए save to my save, tap here to visit your board, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर बोर्ड भी क्रिएट करना होगा सेव करने के लिए, ठीक है। तो इसे मैं कट करता हूँ, इसको रिमूव करता हूँ। तो ये आप अपने मोबाइल फ़ोन में बिल्कुल ही आसानी से सेव कर सकते हैं फोटो को, कोई भी फोटो को। और अगर आप बोर्ड क्रिएट कर लेते हैं तो उसी बोर्ड में आप एक तरह के कई सारे इमेज भी सेव कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए आपको होम पेज पर और भी कई सारी इंटरेस्टिंग फोटोज मिल जाएगी। जैसे कि ये फोटो है, मैं इसे डाउनलोड करना चाहता हूं तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद सेव वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपको बोर्ड क्रिएट करना होगा। अगर देखिए यहाँ पर कुछ आपके लिए क्रिएट किया हुआ बोर्ड देखने को मिल जाएगा, जैसे कि fitness buddy, abs workout, workout, senior fitness. तो अगर आप इन सभी कैटेगरी में उस फोटो को सेव करना चाहते हैं तो आप सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए, या फिर किसी और नाम से आप बोर्ड क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट बोर्ड पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बोर्ड नेम टाइप करना होगा। आप कुछ भी नाम टाइप कर सकते हैं ताकि आपको बाद में ढूंढने में आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए मैंने टाइप कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है विजिबिलिटी का, कीप this board secret. अगर आप सीक्रेट करना चाहते हैं यानी कि ये ना दिखे किसी को तो आप इसे ऑन कर दीजिए, अदरवाइज इसे नो ही रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये क्रिएट हो जाएगा सेव्ड टू सुमित। उसके बाद अब आप जो भी इमेज यहाँ से डाउनलोड करोगे, देखिए यहाँ पर सुमित लिखा हुआ है, मान लीजिए मैं इसे डाउनलोड करना चाहता हूँ, सेव करना चाहता हूँ, तो सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद अब आप इस इमेज को कहाँ पर सेव करना चाहते हैं उसी बोर्ड में, तो आप सिंपली सुमित वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और ये सेव हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए यहीं पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा थ्री डॉट का, और लेफ्ट हैंड साइड में आपको शेयर वाला बटन दिख जाएगा। यहीं से आप शेयर भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जहां पर भी आप चाहे कर सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से। तो इसे फिलहाल बंद कर देते हैं। अब देखिए यहीं पर आपको एक लेंस का आइकन भी दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये जो इमेज है इसी को कैप्चर कर लिया जाएगा, वो लेंस कैप्चर कर लेगा और इसी इमेज के अकॉर्डिंग आपको नीचे में और भी काफ़ी सारे इमेज दिखाए जाएंगे जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और एचडी क्वालिटी में होंगे, ठीक है। तो ये सबसे अच्छी बात है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। कॉपी लिंक, यानी कि इस इमेज का आप लिंक कॉपी कर सकते हैं, इमेज डाउनलोड कर सकते हैं, पिन हाइड कर सकते हैं, उसके बाद रिपोर्ट पिन कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑल का ऑप्शन दिखेगा तो आपको यहाँ पर ऑल इमेजेस दिखाए जाएंगे, वो भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग। और अगर आप टुडे का यूज करते हैं यानी कि टुडे वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपको आज का दिखाया जाएगा। देखिए सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस, स्टे इंस्पायर्ड, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद फॉलोइंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप फॉलोइंग भी देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है आपको नीचे में काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, होम, सर्च का, नोटिफिकेशन का, सेव्ड का। तो अगर आप कोई भी इमेज सर्च करना चाहते हैं, पार्टिकुलर कोई भी इमेज, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर सर्च बार में टाइप कीजिए आप जो भी इमेज सर्च करना चाहते हैं, ठीक है। जैसे कि मुझे हाउस इंटीरियर डिजाइन चाहिए तो मैं यहाँ पर हाउस डिजाइन, ठीक है, टाइप कर देता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने हाउस के काफ़ी सारे डिजाइन्स आ जाएंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे आपको डिजाइन्स देखने को मिलेंगे। अब आपको जो भी इमेज अच्छा लगता है सिंपली आप उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद उसे आप डाउनलोड कर लीजिए। जैसे कि मान लीजिए ये इमेज है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैं इसी टाइप का घर बनवाना चाहता हूँ, तो आप इसे सेव कर लीजिए सुमित में ही, और ये सेव हो जाएगा। उसके बाद जब चाहे आप इसे देख सकते हैं और लेंस पर क्लिक करके आप इसे कैप्चर कर लीजिए। इसी के अकॉर्डिंग और भी काफ़ी सारे इमेज नीचे में देखने को मिल जाएंगे।
उसके बाद ये तो हो गया सर्च का ऑप्शन। अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पर स्मॉल है, स्मॉल का ऑप्शन अगर चूज करते हैं तो छोटा छोटा दिखाया जाएगा, ठीक है। वहीं पर मॉडर्न का ऑप्शन चूज करते हैं तो मॉडर्न दिखाया जाएगा। ऊपर में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। उसके बाद इंटीरियर, एक्सटीरियर ये सारा चूज करना चाहते हैं तो ये भी देखिए एक्सटीरियर पर क्लिक कीजिए तो आपको होम का जो बाहर का फेस है, मतलब कि बाहर का जो डिजाइन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि देखिए ये बाहर का डिजाइन है। उसके बाद अगर आप इंटीरियर चाहते हैं तो इंटीरियर आपको भी मिल जाएगा, ठीक है। देखिए ये इंटीरियर है, इस पर क्लिक कीजिए तो ये आपको घर के अंदर लेकर के चला जाएगा, जैसा कि देखिए ये रहा। तो इस तरीके से आप अपने घर के लिए डिजाइन खोज सकते हैं यहाँ पर अपने काम के हिसाब से। Architecture, floor plans, simple ideas, ये सारा कुछ ऑप्शन है, आप जो चाहे उसका यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको सर्च वाले आइकन में एक कैमरा का आइकन भी ऊपर में देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद कैमरा ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपने सामने जो भी प्रोडक्ट रखोगे, जो भी फोटो रखोगे, चाहे वो कैमरा का हो, लैपटॉप का हो या फिर कीबोर्ड का हो, तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इसी के अकॉर्डिंग आपको दिखा दिया जाएगा। नीचे में आपके प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग काफ़ी सारे इमेजेस एच डी क्वालिटी में दिखा दिए जाएंगे। देखिए मोर लाइक this का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पर देखिए मैंने क्लिक किया तो मेरे प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर काफ़ी सारे कीबोर्ड दिख रहे हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रोडक्ट को आगे में रख करके फोटो क्लिक कीजिएगा तो आप यहाँ से और भी कई सारे इमेजेस पा सकते हैं, वो भी एचडी क्वालिटी में, और किसी भी इमेज को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू क्लियर किया है। उसके बाद देखिए यहीं पर आपको काफ़ी सारे आइडियाज़ भी देखने को मिलेंगे जो कि आपने स्टार्टिंग टाइम में चूज किया था कैटेगरी, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर आइडियाज़ भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे वॉलपेपर भी देखने को मिलेंगे जो कि आप अपने मोबाइल में लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पर अपार्टमेंट इंटीरियर है या फिर ये है, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप किसी भी वॉलपेपर को चूज करके सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद अपने मोबाइल की गैलरी में बिल्कुल ही आसानी से लगा सकते हैं, यानी कि मोबाइल के स्क्रीन वॉलपेपर में लगा सकते हैं। चूँकि जैसे ही आप डाउनलोड कीजिएगा, जैसे मान लीजिए इसको मैं डाउनलोड करता हूँ, थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ और डाउनलोड इमेज पर क्लिक करता हूँ, तो देखिए इमेज डाउनलोडेड हो चुका है और आप अपने मोबाइल की गैलरी में जाकर के उसे वॉलपेपर में लगा लीजिए। तो ये सबसे अच्छी बात है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये एप्लीकेशन। वैसे आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। उसके बाद देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, तो यहाँ पर अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पर दिख जाएगा, कोई भी अपडेट आएगा तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उसके बाद सेव्ड का ऑप्शन है, सेव पर क्लिक करके आपने जो भी सेव किया है अपने मोबाइल में सारा कुछ वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वॉलपेपर यानी कि आपका जो प्रोफाइल है वो भी दिख जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका नाम दिख जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने किस ईमेल आईडी से लॉगिन किया है वो भी आपको दिख जाएगा, फॉलोअर्स, फॉलोइंग सारा कुछ यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद चेंज प्रोफाइल पिक पर क्लिक करके प्रोफाइल भी चेंज कर सकते हैं, डाउनलोड पिन कोड पर क्लिक करके पिन कोड डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद एडिट प्रोफाइल पर क्लिक कीजिए तो आप प्रोफाइल को भी एडिट कर सकते हैं, जैसे first name, last name, user name आप क्रिएट कर सकते हैं, अबाउट you अपने बारे में कुछ यहाँ पर डाल सकते हैं, लोकेशन डाल सकते हैं, वेबसाइट का लिंक यहाँ पर डाल सकते हैं और डन पर क्लिक कर दीजिए, सेव हो जाएगी। तो इस तरीके से Pinterest का यूज आप अपने मोबाइल फोन से ही कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है अब आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी आपके माइंड में किसी भी तरह का डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट जरूर कर देना। तो आज बस इतना ही।
तो I hope दोस्त आज की यह वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी और साथ ही आपको नॉलेज भी काफी अच्छी मिल गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे जरूर दबा देना, और अगर आप लोग मेरे को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और हाँ, इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके शेयर जरूर कर देना। तो फिर मिलता हूं आपसे फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।